अगर आपको result आने से पहले ही आपको अपने marks पता चल जाएं तो आपके excitement कितनी गुना बढ़ जाएगी ये मैं अच्छे से समझ सकता हूँ दोस्तों ऐसी ही एक वीडियो मैंने पहले बनाई थी TMA के उपर ये वाली जो वीडियो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये मैंने तब बनाई थी जब आपको TMA के marks भी नहीं मिले थे और बाद में इस वीडियो को कई बार लोगों ने देखा अब ये वीडियो जो मैं शुरू करने जा रहा हूँ इससे आप ये पता लगा सकते हैं कि आपके कितने marks आएंगे और percentage भी आप खुद निकाल सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर Excel की एक sheet तयार की है इस वीडियो को देखेंगे जब आप बड़े ध्यादे समझना देखेंगे वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज तो मैं आपको क्लियर कर दूँ कि आपके 10th class के marks आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपके 10th class के marks की report card यानि कि इसकी detail N.I.O.S के पास है इसका weightage है 60% का जो weightage आपको मिलने वाला है यही subject है और यहाँ पर आपके English और Hindi, Math, Science और SST जो भी past subject आपके थे आपके 10th class में वो यहाँ पर दिखाए गया है 11th class का अगर हम बात करें तो 11th class का कोई भी खास report या कोई भी खास जनकरी N.I.O.S के पास आपकी नहीं होती तो आप हम बात करते हैं यहाँ पर 12th class के यहाँ पर 12th class में यह TMA के subjects हैं आप idea लगा सकते हैं आपके पास कोई भी subjects हो सकते हैं और भी अलग तरीके के subjects हैं वो subjects आप assumption लगा सकते हैं कि कौन-कौन जे subjects आपके पास हैं यह पर उनके मिलने वाले मार्क्स और यहां पर आपको देख सकते हैं यहां पर 10th class के subject और उनके मार्क्स हैं यहां पर 12th class को सबजेक्स हैं 12th class का सबजेक्स को सब्जेक्स का वेटेज हम 40% को यहां प Εंक के तोटल करें दून के लिख देगी कि cabeça सब्दैր Say मज़ेगा यह 10th class में आप अपनी report card में check कीजिए कि कौन से 3 ऐसे subject हैं जिन में आपको highest marks मिले हुए है for example माल लीजे English में आपको मिले है 70 marks ठीक है लेकिन यह कैसे मिले है 100 out of 100 right तो 70 out of 100 आपको मिले हैं English में तो इस 70 का आप क्या करेंगे दूसरा आप देखिए पहले दूसरा आप देखिए आपको हिंदी में कितने मिले हैं suppose कि आपको हिंदी में मिले हुए है 80 right और तीसरा आपको माल लीजे चलिए हिंदी छोड़िए मैं कहता हूँ आपको maths में मिले हुए है 78 marks right और तीसरा आपको science में मिले हुए है आपको हम ले लेते हैं 80 marks ठीक है अब हम क्या करेंगे यह हमने 3 best marks जो लिये हैं इसका weightage निकालेंगे weightage यानि कि 60% देखिए अगर आपके पास axle है computer है तो आप उस पे भी कर सकते हैं इस वीडियो को बार बार देख कर और अगर आपके पास axle नहीं है यानि कि आपके पास computer on the spot अगर आपके पास on the spot computer नहीं है तो भी आप चिंता करने की जुरत नहीं है आप एक paper पर बैठके भी आराम से निकाल सकते हैं तो आपके पास English में Maths में और Science में जो नमर आए थे उसकी detail आपके पास है अब आपको करन किया है सबसे पहले English का 70 marks जो आपको मिले है out of 100 इसका 60% weightage निकाल दिया है मैं निकालता हूं रिखे हम क्या करेंगे पहले 70 को divide करेंगे 100 से और उसको हम multiply कर देंगे क्योंकि हम 60% का weightage निकालना है तो हम 60 से इसे multiply कर देंगे यानि कि 70 को divide कर आपने 100 से और 60 से multiply कर दिया तो आपका जो weightage आया वो आया 42 English का right ऐसे ही अब आपको maths का निकालना है तो maths में कितने है 78 तो हम निकालेंगे 78 को divide करेंगे हम कितने में से आया 100 में से और इसको multiply किसे करना है क्योंकि हमें 60% weightage निकालना है तो 60 से करेंगे कितना आ गया 46.8 आप science का निकालेंगे right जो भी 3 highest है उसका निकाल रहे हैं हम ठीक है science का निकाला हमने हम लिए 80 80 को हमने divide करा 100 से और इसको multiply कर दिया हमने 60% weightage निकालना है 60 से तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास 10th class के 3 subjects में जो highest marks आये थे उनका हमने weightage निकालना है 60% का तो एक तरफ तो हमारा काम clear हो गया ये 10th क अब आपको क्या करना है ध्यान से सुनिए अब आप 12th class के जो TMA के आपको marks मिले हैं उनके marks आप देखिए और 3 highest निकालेजे सपोस कीजिए आपका English में highest आये है 15 राइट उसके बाद आप मान के चलिए आप art side के student है देखिए अगर आप commerce के भी है न तो भी आप 3 highest निकाल स लिया था और मेरेको economics में मिले हुए है 16 यह चलिए माल लिजे मैंने हिंदी लिया था हिंदी में मेरेको मिले हुए है चलिए economics में मिले है 14 marks ठीक है यह मेरे marks है तो आप यहां पर निकालेंगे 40 परसेंट तो टोटल हो जाएगा 100 आप निकालते है रहे इस इक्वाल टू आपको क्या करना है इस 15 को लेना है इंग्लिश में तो आप 100 से डिवाइट कर रहे थे क्योंकि 100 में से marks मिले थे आपको लेकिन यहां पर TMA में आपको 20 में से marks मिल गए सेम काम पॉलिटिकल साइंस में करेंगे आप इस इक्वाल टू आप जाएंगे 18 और इसको डिवाइट कर देंगे 20 से क्योंकि 18 आप 20 को मल्टिप्लाइ किससे करेंगे आपको मल्टिप्लाइ करना है इसको वही 40 परसंट तो 40 से यह आया 36 यहां पर 36 marks आपको आगए उसके बाद इसको डिवाइट करेंगे सेम 20 से और इसको मल्टिप्लाइ कर देंगे आप किससे आपको मल्टिप्लाइ करना है वही 40 से सेम तो यह देखेंगे यह आपके marks आ रहे है 30, 36, 28 आप क्या करना है अब इनको टोटल करना है आपको इस इक्वाल टू पहले आप जाए यह 10th class के आपको 42 मिले थे English में, right, plus कीजे और यहाँ पर आपका English का weightage 30 का है इन दोनों को plus कर दीजे आपके 72 परसेंट यह निकि 72 marks आपको English में मिलेंगे 12th class में, इस तरह से, ठीक है, अब बात करते एकनोमिक, political science के स्वारी, political science अब देखें, इसमें आए 36 और वहाँ पर highest आपको mathematics में आए थे, right, तो आप क्या करेंगे, हम इसके highest, यानिक इसके 46.8 को ले लेंगे, plus करेंगे इसके अंदर हम क्या, 36 weightage, आप इसको हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो 82 marks, यानिक 82.8, तो यह लगबगा आपका हो गया, political science में, 83 marks हो लगगा, आपको यहां मिल ग इसको plus करेंगे, और इसमें economics के marks जोड़ देंगे, और इसका is equal to करके total निकालेंगे, तो यह आगया 76, तो आप आप देख सकते हैं, आपको number मिल चुके है, English में आपके 72, political science में आपके 82.8, यानि कि वो 83, और यह economics में आपके 76, अब इसका total कर दो, हम क्या करेंगे, हम इन त 76 plus कर देंगे, तो हमारा total आया 230, right, 0.8, अब हमें percentage निकालेंगे, तो percentage कैसे निकालेंगे, is equal to, आपने करा 230, right, 230.8, divided by, अब यहाँ पर आपको कि से डिवाइट करना है, क्योंकि तीन सब्जेक लिए हैं, तो 300 से डिवाइट करेंगे, 300, और इसको multiply कर दो, आप 100 से, आपकी percentage आ गई, आपकी percentage आ गई कितनी, 76.9, यानि कि वो ही 77% आ गई, दोस्तों अब मुझे एक बात बताओ, कि 77% आपको अगर 12th class में मिल रही है, जो कि 10th में भी अगर आप total percentage निकालेंगे न, अपनी highest की, तो वो भी लगबग लगबग, आपकी 77 या 78 ही बनेगी, तो अगर इतनी ही या उससे थोड़ी ज़्यादा आ रही है, तो आप सोच सकते हैं, कि आपके साथ मेरे हिसाब से कोई नाइसाफी नहीं हो रही, बलकि नंबर उपर बढ़के ही बिलेंगे आपको, यह मैं आपको शेवर बता रहा हूँ, मैं एक दाबा कर सकता हूं, कि आपके 12th के marks आपके 10th क्लास के marks से ज्यादा ही दिये जाएंगे, और यह बात कही न कहीं अंदर से आप भी अच्छी तरीके से जानते हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखकर, अपने 10th क्लास के marks तीन हाइस्ट लेकर, उनका वेटेज निकालिए 60% तुरंत, और अपने TMA के ती तुरंद देख सकते हैं आप और मैं कैलंडी देता हूं कि आपका रिजल्ट लगबख वही आने वाला है, जो रिजल्ट आप यहां पर अपना खुद बनाएंगे, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो, तो मुझे जरूर बताएंगे, कॉमेंट करके, और चैनल पे नएओ तुरंद इसको सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आप बहुत जल्ट आपको 10 प्लास के बच्चों को इस बारे में बताने वाला हूं अगली वीडियो में, और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, तैंक्यू थे सब्सक्राइब करे दो हूं कि वीडियो में, तब एक वीडियो में.